हम देख लेते हैं R D B M S E X E L open करता हूँ एक्सेल में पहले। तो सबसे पहले तो R D B M S का मतलब क्या, ठीक है, तो थ्योरी में मैंने बता ही दिया आपको, प्रैक्टिकल कुछ देख लो जी। R D B M M S, ठीक है, ये होता है जी R D B M S. R का माने रिलेशनल Database Management system, ठीक, R D B M S माने रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, राइट। तो क्या है ना इसमें कि R D B M S को मैं आर हटा दूं तो हो जाएगा डी बी एम एस, ठीक है, मतलब Database Management system, ठीक है। तो डेटाबेस को बेस को मैनेज करने का अनेकों टेक्निक है। अब आप देख लो ना कि पुराने ज़माने में क्या करते थे हम, पुराने ज़माने में क्या अभी भी कहीं जगह काफ़ी जगह होता है जी, रजिस्टर ओपन करता है, नाम एड्रेस बाकी बाकी डिटेल्स लिख के हम रख लेते हैं, और कुछ हमसे डिटेल मांगता है तो हम रजिस्टर निकाल के दे देते हैं, राइट, ऐसा होता था। अब डिजिटलाइज हो गया डेटा, तो यहाँ पे कंप्यूटर के फॉर्म में जब हमने डेटा स्टोर करा तो यहाँ पे भी डिफरेंट डिफरेंट तरीके से डेटाबेस मैनेज होने लगा। जैसे मान लीजिए एक्सेल में है, ठीक है, तो एक्सेल में मैं क्या करूँगा, टेबल के फॉर्म में डेटा को मैनेज कर लूँगा। जैसे यहाँ पे आईडी हो गया या रोल नंबर हो गया, फिर नेम हो गया, क्लास कर लूँगा, एड्रेस हो गया, ठीक है। तो मैंने क्या करा, ये मैंने टेबल बनाया, आईडी में डाल दिया जी वन, नेम में डाल देता हूँ S C M N T, class में डाल देता हूँ जी बी सी ए, क्या कर दिया मैं, एड्रेस में डाल देता हूँ I N D I A, ठीक है। तो ये बन गया जी हमारा टेबल, राइट। तो ये टेबल के फॉर्म में डेटा हमने मैनेज कर करा तो ये R D B M S हो गया, ठीक है। अगर इसी को मैं मान लीजिए नोटपैड ओपन कर लेता हूँ, राइट, नोटपैड नोटपैड में क्या करा मैंने, आईडी लिखा, वन लिख दिया, यहाँ पे नेम लिखा जी, यहाँ पे C M N T type करा मैंने, क्लास में लिख दिया बी सी ए, एड्रेस लिखा और लिख दिया I N D I. ये भी तो मैंने डेटा मैनेज ही करा ना, लेकिन ये मैंने क्या करा, किस फॉर्म में करा मैंने, नोटपैड में लिख लिया है मैंने, ठीक है। तो ये हो गया फाइल सिस्टम के माध्यम से फाइल बनाया, उसे मैंने डेटाबेस ऐड कर दिया, ठीक है। तो फिर जो है आया D B M S file system के माध्यम से मैंने मैनेज करा। अब फिर उसके बाद हमने क्या करा कि डी बी एम एस को किस जगह पे हमने कर दिया जी R D B M S, relationship relational database management system. तो इसमें क्या हुआ, हमने टेबल के फॉर्म में डेटा को मैनेज करना शुरू किया और मल्टीपल टेबल हमने बनाया ज़रूरत के अकॉर्डिंग, और फिर मल्टीपल टेबल में कुछ रिलेशनशिप हमने दर्शा दिया। जैसे क्या रिलेशनशिप होगा, किसी टेबल में प्राइमरी की बना देंगे, किसी में फॉरेन की बना देंगे, किसी में कुछ की बना देंगे ज़रूरत के अकॉर्डिंग।
ठीक है। किसी में यूनिक कंस्ट्रेंट डिफाइन कर देंगे, किसी में नल कर देंगे, किसी में not null कर देंगे। अब ये मैं क्या हेक्टिक शब्द यूज कर रहा हूँ मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, पर अभी तुरंत नहीं, थोड़ी देर में बता दूंगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे ना, हमें देखने का इधर R D B M S माने relational relational database management system, हमें ये देखना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसके लिए कुछ सॉफ्टवेयर रिक्वायर है, आप कुछ भी यूज़ कर लो जी, ओरेकल यूज़ कर लो, ओरेकल स्पेलिंग सही है क्या, गलत होगा तो आप मैनेज कर लेना, या फिर M S S Q L server Microsoft का यूज कर लो आप, या फिर माई एस क्यू एल यूज़ कर लो, फ्री वाला चीज़ है, ठीक है, माई एस क्यू एल यूज़ कर लो, कोई सा भी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मैं तीनों यूज़ करके दिखा दूंगा, ठीक है। तो माई एस क्यू एल पे हम क्या करते हैं, इसी तरह से टेबल वगैरह बनाते हैं, ठीक है। तो टेबल के फॉर्म में डेटाबेस को मैनेज करने के लिए कुछ सॉफ्टवेयर बनाया कुछ कंपनियों ने, जैसे ओरेकल कंपनी ने ओरेकल का बनाया सॉफ्टवेयर, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल सर्वर बनाया, ठीक है। उसी तरह से ये एक डेटाबेस है आपका जो कि फ्री है। तो ये कुछ सॉफ्टवेयर बनाया, हम इसी सॉफ्टवेयर के माध्यम से डेटाबेस अपने डेटा को मैनेज कर लेंगे, राइट। तो मैं समय बर्बाद ना करते हुए अपना माई एसक्यूएल का सॉफ्टवेयर ओपन कर लूँगा। ये क्या है, कुछ नहीं। मैं सबसे पहले क्या करूँगा, एक डेटाबेस बनाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले डेटाबेस बनता है, डेटाबेस के अंदर बनता है टेबल, और टेबल के अंदर हम क्या करते हैं, डेटा स्टोर करते हैं, राइट। मैं शायद गलत लिख रहा हूँ स्पेलिंग, डेटा हम स्टोर कर लेते हैं, राइट। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले बनाएंगे टेबल, टेबल नहीं, पहले डेटाबेस में बना लेता हूँ। डेटाबेस बनाएंगे कैसे, क्रिएट डेटाबेस, फिर क्या कर दो, माई डीबी, ठीक, ये लिखा, लगा दिया सेमीकॉलन, ठीक है। और फिर मैंने कर दिया इसको प्रेस करके एग्जीक्यूट, यहाँ पे आ गया टिक का निशान, क्रिएट डेटाबेस, ठीक है, डेटाबेस क्रिएट हो गया। इसको मैं रिफ्रेश करा, ठीक है, तो आप देखोगे माई डेटाबेस इधर आ गया है। अब इसको मुझे सेलेक्ट करना है तो मैं क्या करूँगा, सिंपल सी बात है, नीचे आऊँगा, यूज माई डीबी कर दूंगा, तो ये हमारा डेटाबेस देखिए सेलेक्ट हो गया, राइट। अब इसके अंदर टेबल नहीं बना है अभी, ठीक है, तो टेबल वगैरह हम बनाएंगे, ठीक है। डेटाबेस बन गया, हम इसके अंदर अब टेबल बनाने वाले हैं, ठीक है। तो टेबल बनाने का क्या तरीका है, टेबल बनता कैसे है जी, तो हम पहले लिखेंगे क्रिएट कमांड लगाएंगे, एक सेकेंड रुकना, कुछ क्वेरीज मैं राइट कर लेता हूँ, ठीक है। ये देख लीजिए आप, कुछ SQL Command होते हैं। मैंने क्या करा ना, इसको इंटरनेट से डाउनलोड कर लिया है, ठीक है। तो कमांड कितने तरह के होते हैं जी, D D L, D M L, D C L, T C L, D Q L. D D L मतलब data define language, D M L मतलब data manipulation language, D C L ठीक है डेटा कंट्रोल लैंग्वेज, ठीक है, T C L transaction control language, D Q L data query language, ठीक है। डी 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 एल के अंदर क्रिएट आएगा, अल्टर आएगा, ट्रंकेट आएगा, ड्रॉप आएगा, राइट। मैं डी डी एल आपको बता देता हूँ अभी, बाकी को हम देखेंगे बाद में धीरे धीरे, ठीक है। तो मैं ओपन कर लूँ अपना वर्कबेंच, ये मेरा my S Q L है, राइट। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको my S Q L install करना आता होगा, नहीं आता होगा तो आप बता दो जी, मैं वो भी आपको बता दूंगा, राइट। तो create table क्रिएट करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, create table लिखेंगे, फिर लिखेंगे टेबल अंडरस्कोर नेम, यहाँ पे लिखेंगे हम टेबल का नाम, ठीक है, create table नेम, फिर ब्रैकेट लगाएंगे, फिर क्या करेंगे जी, C O L underscore N A M, column का नाम लिखेंगे, फिर स्पेस देंगे data underscore type, data type लिखेंगे, फिर यहाँ पे लिख देंगे S I Z D, size लिखेंगे, ठीक है। फिर कांस्टेंट, ये कांस्टेंट का पता नहीं स्पेलिंग गलत है या सही, मुझे नहीं मालूम, गलत ही होगा, मुझे अपने ऊपर पूरा यकीन है कि गलत होगा, तो आप कांस्टेंट आप समझ जाना, करेक्ट कर लेना आप, ठीक है। मेरा अंग्रेजी थोड़ा कमज़ोर है जी। तो यहाँ पे कांस्टेंट कांस्टेंट हम दे देते हैं, ठीक है। कोई की वगैरह देना रहेगा, प्राइमरी की वगैरह, तो वो भी वो भी दे देंगे, पर अभी आप इसको मत देखो, कांस्टेंट वगैरह मैं बताऊंगा बाद में, राइट। कॉमा दिया, फिर यहाँ पे दूसरा कॉलम का नेम दे देंगे जी, ठीक है। फिर स्पेस देके data underscore type, data type दे देंगे, फिर यहाँ पे दे देंगे जी हम साइज, ठीक है। और फिर क्या करेंगे, बस हो गया, हम इसको एग्जीक्यूट कर देंगे, टेबल हमारा बन जाएगा, राइट। तो हमको अब क्या करना है, टेबल नेम के जगह पे क्या लिख देता हूँ मैं, ई एम पी, एम्प्लॉय नाम का हमको टेबल बनाना है, ठीक है। ये सिंटैक्स हमारा होता है टेबल नेम, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि ये लाइन मैं कमेंट करके रख लिया इधर, ठीक है। अब मैं रियल में टेबल बनाता हूँ, ठीक है। Create table table name मैं स्टूडेंट दे देता हूँ, ठीक है। अब स्टूडेंट का क्या होगा जी, मैं नेम ले लूँगा स्टूडेंट का, ठीक है। अब डेटा टाइप, डेटा टाइप में बहुत सारे डेटा टाइप आ जाते हैं। मैं कुछ इंटरनेट से कॉपी करके रखा हूँ, आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, अगर आपको कोई शब्द अक्षर स्टोर करके रखना है, माने कैरेक्टर स्टोर करके रखना है, तो उसके लिए आप कैरेक्टर ले सकते हैं, ठीक है। उसका साइज इतना हो जाएगा, ठीक है। वारकेयर डेटा टाइप है ये, इसके ब्रैकेट के अंदर आप साइज दे सकते हैं कितना साइज, इसका साइज इतना होगा जी। टाइनी टेक्स्ट है, इसका साइज इतना होगा, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा सारा है, मैं सबको नहीं बता रहा आपको। ये है text data type. Text data type में इतना जो है साइज होता है, इसके बीच में आप साइज दे सकते हैं। ये ब्लॉब है, बाइनरी लार्ज ऑब्जेक्ट, इसमें इतना आप दे सकते हैं साइज में डेटा। ये मीडियम टेक्स्ट है, मीडियम टेक्स्ट में इतना दे सकते हैं डेटा, ठीक है। मीडियम ब्लॉब में इतना आप डेटा रखते हैं, ब्लॉब का मतलब बाइनरी फाइल आप रखेंगे, राइट। लॉन्ग टेक्स्ट में आप इतना सारा टेक्स्ट आप रख सकते हैं, राइट, इतना लेंथ का। लॉन्ग ब्लॉब में क्या करेंगे आप, इतना सारा रख सकते हैं, इतने सारे बाइट्स, ठीक है। ये बाइट्स के फॉर्म में है। ये नम सेट, इसका यूज बहुत कम होता है, मैं आपको बता दूंगा यूज करते समय। न्यू नंबर अगर आपको डेटा में रखना है नंबर, तो उसके लिए बिट आता है जो कि इतना साइज उसका वो होगा, ठीक है, इतना। टाइनी, ठीक है, इन टाइनी आता है, इसका साइज इतना होगा जी, ठीक है। ये बुलियन है, इसमें ट्रू फॉल्स आ जाएगा जी, ठीक है। Boolean equal to boolean, bool के ही जैसा ये है, ठीक है। स्मॉल इंट, स्मॉल इंट का साइज इतना होगा जी, ये तो बहुत ज़्यादा दे दिया स्मॉल, मतलब इंटीजर का साइज जो रहता है चार बाइट, ठीक है। मीडियम इंट है, खैर इंटीजर तो आप समझ ही गए होंगे। मैं और देखता हूँ और कोई फ्लॉट ले ले सकते हैं, जैसे पैसे वगैरह आपको दशमलव का कोई वैल्यू रखना है तो फ्लॉट में रख सकते हैं आप। पहले फ्लॉट लिखेंगे, फिर साइज लिखेंगे, फिर दशमलव कितना होगा वो लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे भी वही फ्लॉट है, ठीक है। बहुत ज़्यादा बड़ा साइज है तो आप डेसिमल ले सकते हैं, डबल डेटा टाइप, ठीक है। यही है। इसमें मैं एक डेटा टाइप जो है भूल गया लिखना शायद, डेट टाइम, ठीक है। तो एक डेटा टाइप होता है डेट। डेट किस फॉर्म में स्टोर करता है, पहले वाई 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 होगा, फिर होगा एम एम, फिर होगा डी डी, राइट। टाइम भी होता है इसमें, टाइम डेटा टाइप भी होता है, और क्या रहता है, घंटा, मिनट, सेकंड लेता है, ठीक है। डेट टाइम, डेट टाइम दोनों डेटा टाइप होता है, जिसमें पहले डेट लेता है और फिर टाइम लेता है, इसी फॉर्मेट में जो मैंने ऊपर लिखा है। तो इतने से तो मुझे लगता है कि आपका काम चल ही जाएगा जी।
बाकी मैं इधर आ जाता हूँ, ठीक है। तो नेम लिया, नेम क्या किस टाइप का डेटा होगा, नेम कॉलम का डेटा होगा वार कैर टाइप का। मैं वार कैर लेता हूँ या कैरेक्टर, ठीक है, मैं वार कैर ले लूँगा। तो वार कैर कितना आएगा, इसका साइज कितना होगा, मैं ट्वेंटी दे देता हूँ, ट्वेंटी लेंथ, ठीक है, कॉमा दे दूंगा, ठीक है, नेम के जगह पे अब क्या दे दूंगा, एड्रेस दे दूंगा, ठीक है, एड्रेस भी वार कैर होगा। वार कैर में क्या दे देंगे हम, ट्वेंटी दे देंगे, इसका भी ट्वेंटी, ठीक है। इसके बाद हम क्या दे देंगे जी, pin code, C O D, इसके एरिया का पिन कोड। तो पिन पिन कोड में हम क्या यहाँ पे करेंगे, पिन कोड में मैं इंट डेटा टाइप नहीं ले रहा हूँ, ठीक, मैं कौन सा डेटा टाइप ले रहा हूँ, varchar. Varchar data type किस टाइप का डेटा स्टोर करता है, कैरेक्टर टाइप का डेटा टाइप, शब्द अक्षर, ठीक है। तो इसमें मैं सिक्स डिजिट देता हूँ, क्यों, हमें इंटीजर तब लेना चाहिए जब हमें उस पर अर्थमेटिक ऑपरेशन करना है। अर्थमेटिक ऑपरेशन मुझे पिन कोड पे करना नहीं है, इसलिए मैं नहीं लूँगा नंबर डेटा टाइप या फ्लोट डेटा टाइप, राइट। अब मैं इसको सेलेक्ट करके क्या करूँगा, कंट्रोल प्लस एंटर दबा दिया, ठीक है, तो यहाँ पे आ गया टेबल क्रिएट सक्सेसफुल, ठीक है, और टेबल ये क्रिएट हो गया, ठीक। अब आप यहाँ पे चाहें तो यहाँ पे भी रिफ्रेश ऑल कर देंगे, तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट नाम का टेबल आ गया, उसमें कॉलम बना गया, ठीक है, नेम है, एड्रेस है, पिन कोड है। आप चाहें तो इसका डिस्क्रिप्शन भी देख सकते हैं, इसका डिस्क्रिप्शन कैसे, डी ई एस सी और ये स्टूडेंट, ठीक है, ऐसे लिख के एंटर करेंगे तो डिस्क्रिप्शन आ जाएगा। देखिए नेम है, डेटा टाइप वारकैर है, नल में एस है, की कुछ नहीं है, ठीक है, एड्रेस है वारकैर में ट्वेंटी, नल होना चाहिए, पिन कोड ये है, वारकैर ये है, ठीक है। अब मान लीजिए, ठीक है, क्या मान लीजिए कि अच्छा ये क्वेरी को मैं मिटाता नहीं हूँ, रहने देता हूँ, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, राइट। अब आप ये मान लीजिए कि मैं मैं क्या चाहता है इधर कि जब मैं बना रहा था, ठीक है, तो रोल नंबर का कॉलम मैंने तो इसमें नहीं लिया जी, भूल गया लेना, तो हम क्या करेंगे जी, alter table करेंगे, ठीक। Create table तो आपने समझ गया, टेबल क्रिएट होगा Create table से। अब मैं करूंगा alter table. Alter table से क्या होगा, alter table से मैं करके दिखा देता हूँ क्या क्या हो सकता है। Alter table, क्या मैं लिख दिया, alter table student, ठीक है, तो इसमें क्या करूँगा, add C O L U M, मैं एक कॉलम ऐड करता हूँ, किस ना किस टाइप का, roll number, roll underscore N O, ठीक है, alter table रोल नंबर, इसको मैं इंट दे देता हूँ, इंट दे दूंगा इस तरह से, ठीक है। और मैं कंट्रोल स्पेस करके एंटर मारूंगा, ये देखिए यहाँ पे हो गया alter table सक्सेस, ठीक है। अब D E S C student को मैं डिस्क्रिप्शन अगर मैं चेक करूँ, ठीक है, ये देखिए इंट में पिन कोड भी आ गया यहाँ पे, ठीक है। अगर मल्टीपल कॉलम आपको ऐड करना है तो आप क्या करेंगे, उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल सी बात है, ऐड कॉलम में रोल नंबर के जगह पे मैं क्या कर दूंगा जी, फी, फी में मैं क्या कर दूंगा, फ्लॉट, ठीक है, इसका फ्लॉट फीस होगा फ्लॉट में, ठीक है। फीस के साथ साथ क्या होगा और क्या ले लो, सब्जेक्ट, ठीक है, सब्जेक्ट में क्या दे देंगे, वार क्या, ठीक है, वार क्या में दे देता हूँ मैं थर्टी, राइट। ऐड कॉलम करा मैं और फिर यहाँ से इसको कॉपी करके यहाँ पे मैं पेस्ट करूँगा, ठीक है। ये देखिए क्या हो गया, alter table student, फिर add column fees, data type float होगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक ऐड कॉलम फीस करा। अब एक कॉलम ऐड करने के लिए इतना लाइन मैंने लिखा, फिर दूसरा कॉलम अगर ऐड करना है तो फिर कॉलम से सेपरेट करेंगे, कॉलम देंगे, कॉलम कह रहा हूँ सॉरी, कॉमा देंगे यहाँ पे ऐसे, और फिर यहाँ पे लिखेंगे ऐड कॉलम सब्जेक्ट, फिर उसका डेटा टाइप देंगे। दूसरा कॉलम और ऐड करना है तो फिर कॉमा दे देंगे और फिर ऐड करेंगे, फिर कॉलम दे देंगे, ठीक है। तो इसी टाइप से हम जो है मल्टीपल कॉलम ऐड करेंगे। अब इसको मैं सेलेक्ट करके कंट्रोल एंटर मारूंगा, ये भी देखिए ऐड हो गया, ठीक है। अब अल्टर alter table, ठीक है, स्टूडेंट करूंगा। alter table student करने से पहले मैं डिस्क्रिप्शन दिखा देता हूं आपको, डिस्क्रिप्शन स्टूडेंट, ठीक है। तो अब क्या हो गया, फीस और सब्जेक्ट दोनों जो है कॉलम ऐड हो गया टेबल में, राइट। अब मैं क्या चाहता हूँ, फीस को सब्जेक्ट को ड्रॉप कर दूं, ये गलती से बन गया था, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे जी, alter table alter table student, ठीक है, और फिर क्या करूंगा, drop column फी, ठीक, कॉमा दे दूंगा। मुझे एक कॉलम और ड्रॉप करना है तो Drop C O L U M column क्या है, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट ऐसे करूंगा, सेमी कॉलम दिया, कर दिया एंटर। ये क्या बोल दिया, ये बोल रहा है जी सॉरी मैंने स्पेलिंग मिस्टेक कर दिया, सब्जेक्ट दे देता हूँ, ठीक है। चलिए कंट्रोल एंटर मारा, ये देखिए कॉलम ड्रॉप सक्सेस। तो मल्टीपल कॉलम ड्रॉप करना है तो आप ये टेक्निक यूज करेंगे, लेकिन आपको सिंगल कॉलम ड्रॉप करना है तो क्या करेंगे जी, सिंपल सी बात है, सिंगल कॉलम लिखेंगे और क्या, ठीक है। फिर इसकी जगह पे मैं क्या कर दूंगा, रोल अंडरस्कोर एन ओ कर दूंगा, ये देखिए ड्रॉप हो गया। तो अब डी ई एस सी करूंगा मैं और स्टूडेंट मैं कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए तो पहले ये दो कॉलम ड्रॉप हुए होंगे, ठीक है, उसके बाद सिर्फ एक कॉलम ड्रॉप हो गया ऐसा, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या करेंगे जी, टेबल क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। टेबल क्रिएट हो जाएगा, उसमें हम कॉलम ऐड कर सकते हैं, कॉलम ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारा काम इस तरह से कर लेंगे, राइट। अब इसके बाद मैं इन सारे क्वेरीज को ऊपर ले जाता हूँ ऐसे, ठीक है। इतना हो गया, मैं थोड़ा बड़ा कर दूँ, पता नहीं आपको दिखाई दे रहा होगा या नहीं, ठीक है, दिखाई तो अब बड़ा बड़ा हो गया, अब शायद क्लियरिटी आपको देखने में आ रहा होगा, राइट। इसके बाद क्या करना हमको देख लेते हैं इसमें क्या क्या है। और इस फोटोग्राफ्स में ऑल्टर हमने देख लिया, क्रिएट, ऑल्टर, ट्रंकेट। अब ट्रंकेट के लिए हमें क्या करना होगा, ट्रंकेट मैं थोड़ी देर में बताता हूँ, एक चीज़ मैं भूल रहा था बताना। आप मान लीजिए कि जो पिन कोड है, ठीक है, पिन कोड हमने वारचार दे दिया है लेकिन वो गलती से दिया है, ठीक है, हमको इंट में चाहिए था, तो हम क्या करेंगे, अल्टर कर लेंगे, डेटा टाइप चेंज करना है तो alter table student, इसके बाद क्या करेंगे, हम मॉडिफाई करेंगे, मॉडिफाई, ठीक है, और मॉडिफाई के बाद कॉलम, ठीक है, ईमेल, कॉलम ईमेल हो गया। अब इसमें कर देंगे I N T, तो भी आप देख लीजिए ईमेल है नहीं यहाँ पे, तो पिन कोड है ना, पिन कोड, ठीक है, ये कर दिया मैंने, ठीक है। फिर इसको सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे देखिए वारचार है, जैसे ही मैं करूँगा क्वेरी सक्सेस हुआ, और क्या हो गया अब डी एस सी करके स्टूडेंट स्टूडेंट कर दूंगा मैं, देख लो ये इंट हो गया, ठीक है। तो मल्टीपल कॉलम का भी आप डेटा टाइप इसी तरह से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप काम कर लेंगे अपना, ठीक है। इसके बाद अब मैं क्या करूँगा, फिर से मैं इसको हटाता हूँ। जैसे यहाँ पे नेम है, मैं क्या करता हूँ, अब मेरे को याद ही आ गया कि नेम जो है वो कॉलम का नाम गलत है, मैं कॉलम का नाम क्या करता हूँ, बदलना चाहता हूँ। alter table student, ठीक है, alter table student हो गया। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा, rename rename कॉलम, ठीक है, ठीक है। अब rename कॉलम लिखने के बाद क्या कर देंगे जी, नेम, ठीक, कॉलम rename टू। इसके बाद मैं क्या करूँगा, नेम को क्या कर दूँ जी, F R I S T first name, ठीक है। तो जो एफ क्या मैं लिख दे रहा, F R I S T first name, तो मैं जो नेम जो कॉलम था उसको मैं rename करके क्या चाहता हूँ, फर्स्ट नेम चाहता हूँ कि कर दूँ, ठीक है। कंट्रोल मारा एंटर, ये देखिए rename हो गया, ठीक है। D E S C student student, ठीक है। यहाँ सेमी कॉलन में देता हूँ, करा, ये देखिए एफ नेम हो गया। एक दूसरा कमांड दूसरे तरह से आप चाहें तो इसको कर सकते हैं। क्या करेंगे, rename के जगह पे जी चेंज कर देंगे, ठीक है। तो ये भी काम कर देता है, ठीक है। फर्स्ट नेम टू नेम, ठीक है। तो ये अभी इसमें एरर बताया है जी, हो सकता है कि ये दूसरे डेटाबेस में काम करे, राइट। ये नहीं हो रहा है तो हो सकता है ये ओरेकल में काम करे, ठीक है, ओरेकल में हो सकता है कि ये काम करे, राइट। तो इस तरह से आप जो है rename कर दें, ठीक है। इसके बाद अब क्या बचता है, एक सेकेंड रुकिएगा, डिस्क्रिप्शन चेक कर लूँगा, डिस्क्रिप्शन ये, ठीक है। एक चीज़ बच जाता है, वो क्या बच जाता है, मान लीजिए मुझे टेबल का ही नाम स्टूडेंट पसंद नहीं है तो ऑल्टर कर दूंगा मैं, table rename table rename, ठीक है, alter table rename क्या था मुझे याद नहीं आ रहा है, एक सेकेंड टाइम देना मुझे। इस रीनेम को यहाँ से मैं हटा देता हूँ जी, ठीक है। सीधा मैं क्या लिखता हूँ, रीनेम, ठीक है, टेबल स्टूडेंट, ठीक है, to S T D, ये लो जी, सक्सेस टेबल जो है रीनेम हो गया। तो ऐसे रीनेम होता है, ठीक है। अब डी एस सी करेंगे स्टूडेंट, तो ये क्या कहेगा जी, स्टूडेंट नाम का तो टेबल ही नहीं है। हमने क्या कर दिया, नाम कर दिया इसका एस टी डी, ठीक है। अब एस टी डी को मैं डिफाइन क्यों नहीं आ रहा है भाई, यहाँ पे ये दे रखे हैं ना, इसको हटा देते हैं, ठीक है। ये देखिए एस टी डी करा तो यहाँ पे आ गया टेबल, ठीक है। तो जितना भी था हमने रीनेम कर दिया। मल्टीपल रहेगा तो आप मल्टीपल का ये भी इस्तेमाल कर लेंगे, ठीक है। मुझे याद है जहाँ तक कि ऑल्टर से भी होता था, alter table, ठीक है, स्टूडेंट, स्टूडेंट नहीं, S T D, S T D, S T D rename student, ठीक, कॉमा दिया। ये कमांड भी काम करना चाहिए, मैं यही टाइप करना चाह रहा था पर भूल गया था, ठीक है। तो इस तरह से भी हम नाम बदल देंगे जी, ठीक है। अब डी एस सी स्टूडेंट कर लेंगे, इसको मैं गायब करता हूँ, कर लेंगे डिस्क्रिप्शन, तो ये देखिए आ गया यहाँ पे डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो इसको मैं कर दूं बड़ा, ठीक है, इसको मैं कर दूं और बड़ा, ठीक है, इसको मैं ले जाऊं नीचे, राइट, ये नीचे नहीं जाएगा क्या, इसको मैं ही गायब कर देता हूँ, ठीक है। तो ये टोटल मेरा क्वेरी है जी, ये सारा क्वेरी है मेरा, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट्स वगैरह ले सकते हैं। बाकी एक चीज़ मैं भूल रहा था बताना, वो अब बता देता हूँ, ठीक है। स्टूडेंट अभी टेबल है, टेबल को डिलीट करना है तो आप क्या करेंगे जी, टेबल डिलीट करना है तो क्या करेंगे, ड्रॉप कमांड देंगे और फिर टेबल का नाम लिख देंगे, सेमी कॉलन दे देंगे, drop table student, नहीं चला। drop table, एक मिनट आप लोग, पहले तो हम डिस्क्रिप्शन देख लें कि स्टूडेंट नाम का है या नहीं। ठीक है, स्टूडेंट नाम का ही टेबल है। ठीक है, क्या करेंगे, drop table student, ठीक है, सेमी कॉलन दिया, एंटर मारूंगा, टेबल ही ड्रॉप हो गया। ड्रॉप माने डिलीट हो गया टेबल, राइट। अब मैं डी एस सी करूंगा, स्टूडेंट कमांड चलाऊंगा तो ये बोलेगा काम नहीं कर रहा है। ये देखिए टेबल डज not exist बोल रहा है, तो टेबल ड्रॉप कमांड से टेबल ड्रॉप हो जाएगा। ठीक है, ये है जी टोटल जो हमने आज काम करा है वो एस क्यू एल का कमांड है टोटल। तो मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप देख लेना जी। ठीक है, क्रिएट हो गया, अल्टर हो गया, ड्रॉप हो गया। ट्रंकेट क्या करता है, टेबल में जितना भी डेटा रहता है सारा डेटा को एक झटके में डिलीट करता है ट्रंकेट कमांड। ठीक है, यही इसका इस्तेमाल है। बाकी डी एम एल कमांड पढ़ेंगे, उसमें बाकी चीज़ें हम करेंगे, राइट। चलिए।